ओम शान्ती नौ छे दो हजार एक्किस की साकार मुरली मीठे बच्चे बाप आए हैं सारी दुनिया से विकारों की तपत बुझाए सब को शीतल बनाने ज्यान वरसाथ शीतल बना देती है प्रश्ण कौन सी तपत सारी दुनिया को जला रही है उत्तर काम विकार की तपत सारी दुनिया को जला रही है सब काम अगनी में जलकर काले हो गए हैं बाप ज्यान वर्शा से उन्हें शीतल बनाते हैं जैसे बरसाथ पढ़ने से धर्ती शीतल हो जाती है तो इस ज्ञान वर्षा से 21 जन्मों के लिए तुम शीतल बन जाते हो किसी भी प्रकार की तपत नहीं रहती तत्व भी सतो प्रधान बन जाते हैं कोई भी तपते नहीं ओम शान्ती धारणा के लिए मुख्य सार पहला रुहानी पढ़ाई के नशे में रहना है पोजीशन आदी का एहंकार नहीं रखना है दूसरा अपनी जोली ज्यान रतनों से भरनी है संपून निर्विकारी बन देवता पद पाना है कभी भी मुर्जाना नहीं है वर्दान सर्व आत्माओं के पतित संकल्प वा व्रत्तियों को भस्म करने वाले मास्टर ज्यान सूर्य भव जैसे सूर्य अपनी किर्णों से किचडा गंदिगी के किटानू भस्म कर देता है ऐसे जब आप मास्टर ज्यान सूर्य बन कर कोई भी पतित आत्मा को देखेंगे तो उनका पतित संकल्प पतित व्रत्ति वद्रश्टी भस्म हो जाएगी पतित पावनी आत्मा पर पतित संकल्प वार नहीं कर सकता पतित आत्माएं पतित पावनियों पर बलिहार जाएंगी इसके लिए माइट हाउस अर्थात मास्टर ज्यान सूर्य इस्थिती में सदा इस्थित रहो स्लोगन अपने धारणा स्वरूप से योगी जीवन का प्रभाव डालना यह बहुत बड़ी सेवा है ओम शान्ती हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिष्टियों ही दे ते रहो बाबा